हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. तो आज का जो makeup है वो बहुत ही खूबसूरत और फ्लॉलेस makeup look है और ये बहुत ही नेचुरल और कैजुअल makeup किया है, जिसमें मैंने जो है वो रेड बोल्ड लिप्स का जो है वो शेड अप्लाई किया है। बिल्कुल ही न्यू बिल्कुल लग रहा है जैसे। और लिप्स का कलर I hope कि आपको ये redlipstick शेड जो है वो पसंद आएगा जो मैंने अपने makeup में जो है वो मेक किया हुआ है। तो चलें भाई सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। आप ये देख रहे हैं मैंने जो है सबसे पहले अपनी जो फेस को जब मैं मॉइस्चराइज़ कर रही हूँ, मैंने वैसे मॉइस्चराइज़ जो कर रही हूँ मैं जॉनसन्स का जो <laughs> बेबी लोशन होता है उससे कर रही हूँ, क्योंकि विंटर का वेदर है तो वेदर के हिसाब से जब मैंने सोचा कि चलो आज मैं जॉनसन्स वाला बेबी लोशन अप्लाई कर लूँ। और उसके बाद मैं अपनी आईब्रो की तरफ आ जाती हूँ। आईब्रो को मैंने जो है वो पेंसिल से बिल्कुल नेचुरल शेड देना है। ये जो है थोड़ा ड्राई फॉर्म में है, मतलब पेंसिल है मगर इसकी जो है वो पेंसिल की जो पिगमेंट होती है वो स्टिकी नहीं है, ग्लॉसी नहीं है, बहुत ही ज़्यादा पाउडर फॉर्म में है और ये बहुत नेचुरल लुक देती है जो पेंसिल मैं लगा रही हूँ उस वक्त। तो वैसे जब मैं मतलब रेगुलर डेज़ में या मैं कैजुअल जो है वो अगर makeup वगैरह करती हूँ तो उसके लिए मैं यही पेंसिल यूज़ करती हूँ। मैं पोमेड और जो आईब्रो की जो स्पेशल एक पेंसिल है मेरे पास जो मैं अक्सर makeup में यूज़ करती हूँ वो यूज़ नहीं करती। Then मैं जो है अपनी आई बेस को मेक कर रही हूँ। आई बेस को मेक करने के लिए मैंने क्रायोलन की जो है वो थर्टी सिक्स बेस थोड़ी सी अप्लाई करी है। उसके बाद मैं थोड़ा सा जो है वो अपनी आईब्रो को जो है वो कंसीलर से जो है वो नीट करूँगी। तो मैंने ये जो है फिट मी का कंसीलर लिया है मेबलिन का, और इससे मैं थोड़ा सा बहुत स्मॉल क्वांटिटी में लिया है, थोड़ी सी क्वांटिटी ली है ताकि बस थोड़ा सा आईब्रो का जो नीचे का जो मेरा पार्ट है वो थोड़ा सा जो है वो ब्रो बोन ज़रा हाईलाइट हो जाए और नीटली लगे, क्योंकि मैंने आईब्रो पेंसिल जो है वो बहुत ही लाइट वाली यूज़ करी है। Then मैंने कॉम्पैक्ट पाउडर से इसको जो है वो टैप करके जो है वो आई बेस को अपनी मेक कर लिया है। उसके बाद हम आ जाएंगे आई शेडो पैलेट पर। ये उर्बन वालों की जो है आई शेडो पैलेट है, जो इसमें chocolate smoky eye shadow palette है। इसमें जो ये शेड है मैं काफ़ी टाइम के बाद ये यूज़ कर रही हूँ। तो इसमें से मैं दो शेड्स अप्लाई करूँगी, जस्ट दो शेड में ही हमने eye makeup करना है क्योंकि बहुत ही कैजुअल लुक देना है। ये सबसे पहले डार्क ब्राउन शेड लूँगी मैं। ये डार्क ब्राउन भी नहीं बल्कि कॉमन एक जो प्राइमरी ब्राउन शेड होता है वो है। इसमें से जो है मैं कलर अभी सिलेक्ट नहीं किया मैं कौन सा यूज़ करना है। तो सबसे पहले मैंने जो है वो ये ब्राउनिश शेड लिया है जो बिल्कुल प्राइमरी शेड है, नेचुरल ब्राउन कलर है। इसको मैंने अपने ब्रश में जो है वो लेके थोड़ा सा जो है वो सॉर्ट आउट करके, मतलब थोड़ा सा कहते हैं ना उसको डस्ट ऑफ करके आ, मैंने फिर इसको अपनी क्रीज पर जो है वो अप्लाई करना है इस तरह से। और थोड़ा सा मैं स्मॉल क्वांटिटी में अप्लाई करूँगी। Then next type अब इसी तरह से करेंगे। उसके बाद एक और जो है वो हम लार्ज वाला ब्लेंड करने वाला जो आईब्रो आई शेडो का ब्रश होता है वो लेंगे। उससे फिर मैं इसी आई शेडो को जो है वो आपस में थोड़ा सा ब्लेंड कर दूँगी, थोड़ा सा अबव की तरफ राउंड शेड में। ये देखें इस तरह से जो है वो ब्लेंड करने के बाद जो है ये देखें मैंने ये बिल्कुल ब्लैंक ब्रश है, ब्लैंक इसमें मतलब आई शेडो मैंने यूज़ नहीं किया है। ये देखें इस तरह से जो है वो ब्लेंड करना है ताकि आपका जो आई शेडो है वो थोड़ा सा लाइट जो है वो कवरेज दे, आपकी लाइट शेड जो है वो आपको शो हो, ऐसा ना लगे कि बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन एकदम शेड अप्लाई कर लिया है।
उसके बाद जो है थोड़ा सा और मैं ब्राउन शेड लूँगी तो मैं ये अपने आउटर कॉर्नर की तरफ इसको ब्लेंड कर दूँगी। जो लाइट शेड हमने जो है उसको ब्लेंड किया था तो ये आपको लगे कि थोड़ा सा जो है वो स्मोकी जो है वो लुक आ जाएगा आपका, बट इसमें ब्लैक शेड अप्लाई नहीं किया है, जस्ट ब्राउन से ही हमने करना है टू शेड से। उसके बाद मैंने इसी पैलेट के अंदर से जो है वो शिमर वाला शेड लिया है, क्योंकि सारे स्मोकी कलर्स हैं, चॉकलेट आई शेडो पैलेट है, तो उसमें से जो है वो मैं ब्राउन शेड लूँगी, मतलब थोड़ा सा जो है वो गोल्ड है, डल गोल्ड कलर जिसे कहते हैं वो वाला कलर है। वो मैं आपको जो है वो वीडियो में दिखा दूँगी कि मैं जो हूँ कौन सा कलर जो है वो यूज़ कर रही हूँ। तो ये हमारा अच्छे से जो है वो ब्लेंड हो गया है शेड। ये सिर्फ जस्ट वन शेड ही है जिसको हमने जो है वो ब्लेंड किया है। I hope कि आपको वीडियो जो है वो समझ आ रही होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। Then ये देखिए हम आ जाते हैं अपने शेड के ऊपर। तो मैं इसमें से जो है वो ये वाला शेड जो अप्लाई करूँगी, ठीक है, और इसको मैं फिंगर से ही टैप करके अप्लाई करूँगी। ये देखें, ठीक है, और इसको मैंने फिंगर में ले लिया है। अब मैं अपना मिरर लेके इसको मैं इस तरह से आई बॉल पर अपने टैप करके मैं अप्लाई कर रही हूँ। इनर से जो है वो आउटर की तरफ, जो आउटर का जो एरिया है हमने जो ब्राउन शेड लगाया था उसको हमने थोड़ा सा ब्लैंक कर देना है। इस तरह से टैप करेंगे फिंगर से तो अच्छी तरह से जो है वो ब्लेंड हो जाएगा, जितना भी ब्लैंक एरिया है आपका। ये देखें, then हमने वही ब्राउन शेड लेना है जो उससे जो मैंने क्रीज के ऊपर अप्लाई किया था अपने लाइट ब्राउन शेड जो पैलेट में से लिया था। तो मैं स्मॉल वाले जो है वो राउंड ब्रश से मैं ले रही हूँ, उसको मैं अपनी वाटर लाइन पर ब्लेंड कर रही हूँ। सेम उसी तरह दूसरी जो है वो आई पर भी यानी मैंने जस्ट ब्राउन शेड जो है वो ऐसे ब्लेंड कर देना है। बहुत ही natural makeup है, इतना कोई मुश्किल नहीं है, आसानी से कर लेंगे आप लोग भी, तो इसको प्रैक्टिस करें। तो मैंने आज जो है वो थोड़ा सा सोचा कोई ना जो है वो थोड़ा सा कैजुअल makeup किया जाए, थोड़ा सा डल गोल्ड शेड के साथ। ये मैं अप्लाई कर लूँगी इस तरह से दोनों आइज़ पर। उसके बाद मैंने लाइनर अप्लाई करना है, तो जल्दी जल्दी फटाफट लाइनर लगा लेते हैं। Then मैंने आईलैशेस भी अप्लाई कर ली। उसके बाद मैंने अपने फेस पर जो है वो ब्लशन अपना लगाया है, जस्ट फेस पर ही लगा रही हूँ, ठीक है। मैंने नेक वगैरह पे ज़्यादा नहीं लगाया इस वक्त, क्योंकि मुझे अपना फेस का जो है वो लुक थोड़ा सा क्रिएट करना था। Then थोड़ा सा हाइलाइटर लेना है, ब्रो बोन को इस तरह से हाईलाइट करना है, और यही जो है पीच वाला जो मैं हाइलाइटर यूज़ करती हूँ। उसके बाद जो है मैंने थोड़ा सा, आपके पास कोई भी हाइलाइटर हो, वैसे तो पीच शेड में, न्यूड में, पिंक शेड में आते हैं, तो वो आप कोई भी ले सकते हो जो आपको अच्छा लगता हो। उसके बाद मैंने थोड़ा सा चीक बॉल पर भी इस तरह से टैप कर लिया है। उसके बाद हम ब्लश अप्लाई करेंगे, तो मैं ये पिंक वाला मैट फॉर्म में ब्लश ले रही हूँ। ये ऑलमोस्ट तकरीबन जो है मेरा ख़त्म होने वाला है। ये देखें इस तरह से फिर हमने ब्लश लगा लिया। ब्लश के बाद अब आ जाएंगे हम अपने लिप कलर पर। तो ये मैंने रेड वाला ग्लॉस लिया है, चेरी रेड कलर जो है वो, और मैं इसको इस तरह से अपने लिप्स पर अप्लाई कर रही हूँ। तो जल्दी से फटाफट जो वीडियो को थोड़ा सा बीच में स्किप करके और अपने ये लिप्स के ऊपर जो है ये रेड वाला बोल्ड शेड जो है वो ब्राइडल शेड अप्लाई कर लेते हैं।
जिनको रेड लिप कलर पसंद होता है उनके लिए तो ये बेस्ट है। ये देखें, और हमारा हो गया makeup डन। तो मस्कारा अप्लाई कर लें अपनी आईलैशेस पर। और अब हमने थोड़ा से जो है वो बाल अपने खोल लिए हैं। तो ये है मेरा फाइनल लुक और बहुत ही सॉफ्ट और easy makeup है। मैंने अंडर आई काजल भी अप्लाई कर लिया, आप चाहें तो न्यूड शेड या वाइट शेड भी अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही क्विक makeup है, जस्ट पाँच से छः मिनट में आपका हो जाएगा, कोई इतना ज़्यादा जो है वो टाइम नहीं लगेगा। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियो।